हेलो एव्रिवन वेल्कम अगें टू लन्वरिद देतिमन तो लास्ट वीडियो में हमने मेवाड के समर सिंग तक पढ़ लिया था ठीके तो आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा इनको धीरे-धीरे करके आप लोग रिवाइस करते चलिए ताकि सारा मैटर इकटा न होने पाए तो आज हम रावल रतन सिंग पढ़ेंगे रावल रतन सिंग समर सिंग के ही बेटे थे तो मैंने आपको बताया था कि जो समर सिंग थे इन्होंने क्या किया था कि जब गुजरात से सोमनात मंदिर को लूटने जा रही थी अलाउदिन खिल जी की सेना त और ये रावल साखा के अंतिम साशक माने जाते हैं, अब इनका समय जो है वो जादा नहीं है, एक साल ही है इनका 1302 से 1303 तक का इनका शाशनकाल है, इनका विवहा जो है स्री लंका के राजा गंधर्वसेन की पुत्री पदमनी से हुआ था, और ये जो पदमनी थी, ये बहुत हीरामन तोता है, ये चित्तोर पहुँच जाता है उड़कर, और राणी पदमनी की सुंदर्ता का वड़न रतन सींग के सामने कर देता है, तो जो रावल रतन सींग है, अब वो राणी पदमनी से विवहा करना चाहते थे, क्योंकि राणी पदमनी जो है वो इतनी अधिक पहले कर चुका था तो वही राजा गंदर्वजेन जो है वो स्वैंबर कराने का निर्णय लेते हैं और वहां पर बहुत सारे हिंदू राजाओं को बुलाते हैं तो राजा जो रतन सींह है वो भी जाते हैं वैसे इनकी 12-13 जो है वो रानिया पहले से ही थी फिर भी रानी इतनी सुन्दर थी तो देखिए ये कई राजाओं से हैं युद्ध करते हैं और रानी पदमनी से विवहा करके और उन्हें चितोड लेकर आ जाते हैं तो वहीं पर चितोड में रतन सींग के यहां पर एक पंडित था राघव ये जादू टोना करता था और जब इसकी बुरी नजर रानी पदमनी पर पड़ती है तो रतन सींग को ये अच्छा नहीं लगता है और राघव को वो चितोड से निकाल देते हैं राघव जो है वो दिल्ली जाकर अलाउदिन खिलजी से मिल जाता है और वह रानी पदमनी की जो है सुंदर्ता की व्याक्या जो है वह इस वज़े से वह मेवार को तो पहले ही हांसिल करना चाता था और दूसरा रानी पदमनी जो है ये भी कारण बनती है मेवार पर आक्रमन करने का तो देखिए अलाउदीन के मेवार पर आक्रमन करने के दो कारण थे अत्यदिक महत्व कांची और सामराज्यवादी यानि बहु शेरसा सूरी के दरवारी कवी मलिक मोहंद जैसी द्वारा लिखित पदमावत में मिलती है, जो की उन्होंने लिखा पंद्रअसो चालिस ईस्वी में. ठीक है? और इसकी जानकारी हमें अमीर कुसरों के ग्रंथ से भी मिलती है, जिसका नाम है खाजाइन उल-फुतू. ठीक है और यह अमीर खुसरों ने अर्बी भासा में लिखा था, तो इन दोनों की नाम ही आप लोग याद रखिएगा, रावल रतन सींग के दो सैनापती थे, गोरा और बादल, तो अब देखिए अलाउदिन खिलजी जो है वो आक्रमन करेगा, तो अलाउदिन खिलजी ने सबसे प गया था क्योंकि 8 महीने तक घेरा इसने डाला था, लेकिन फिर भी जो है उसको सफलता नहीं मिल पा रही थी, लेकिन 26 अगस्त 1303 इसवी को, अब इसने दिमाग जो है वो लगाया होगा 8 महीने तक जो है वो कुछ भी नहीं हुआ, रतन सींग के नितरत्व में गोरा और बा नहीं के द्वारा यहां जोहर किया जाता है, तो 26 अगस 1303 को अलाउदिन खिलजी जो है वो आक्रमण कर ही देता है, तो इसी को चित्तोड का पहला साखा कहा जाता है, ठीक है, तो चित्तोड का प्रथम साखा जो है वो 1303 इसवी में रावल रतन सींग के समय में हुआ था, तो इंपोर्टेंट लाइन है, एक्जाम में आ सकती है, तो इस आक्रमण के दोरान देखिए, 30,000 हिंदू जो है वो मारे जाते हैं, अलाउदिन का चित्तोड गड़ पर अधिकार हो जाता है, और यहीं पर गोहिल वंस की समाप्ती और इसका इस्थान शिशोद्या वंस ले पुत्र खिज्र खां को यह सौप कर चला जाता है, चित्तोड को, तो देखिए, खिज्र खां जो हैं, वो दो हैं, एक तो अलाउदिन खिल जी का जो बेटा है, उसका नाम खिज्र का है, और दूसरा सयद वंस का खिज्र खां है, तो दोनों ही अलग-अलग हैं, याद रख और शिशोदा गाउं का जो लक्षमन सींग है वो अपने साथ पुत्रों के सहित जो है वो मारा भी जाता है अब देखिए कि पदमनी के कारण जो है वो आकर्मन हुआ ऐसा पदमावत तो बताता ही है इसके अलावा नैंसी रिख्यात करनल जैम स्टॉड आइने अकवरी और त सबी ये लिखते हैं कि रानी पदमनी के कारण ही मिवार पर आकर्मन करता है अलावदिन किल जी खजाइन उल्फुतू में पदमनी की तुलना जो है वो सेबा की महरानी से की गई है ऐसा कहते हैं अमीर खुसरो तो ये भी आप याद रखिएगा इसके बाद के शाशक जो है राना हमीर शिशोद्या से स्टार्ट करेंगे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू